हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रहा हूं SK Jha सर के math practice set के सेट नंबर 23 को। ठीक है, अगर 22 तक का सॉल्यूशन अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर प्लेलिस्ट बना हुआ है बाकायदा से, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं आसानी से। ठीक है, आइए देर न करते हुए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके स्क्रीन पर ये रहा। देखिए, बोल रहा है कि तीन संख्याओं का योगफल 116 है, ठीक है भाई, और दूसरी संख्या का तीसरी संख्या से अनुपात नौ अनुपात सोलह है, यानी दूसरी संख्या और तीसरी संख्या का अनुपात दे दिया है नौ सोलह, ठीक है। और दूसरा लाइन में दिया है कि पहली संख्या की तीसरी संख्या से अनुपात एक अनुपात चार है, यानी पहली संख्या का अनुपात तीसरी संख्या से कितना है, एक अनुपात चार है। तो पूछ रहा है कि दूसरी संख्या क्या है। तो सबसे पहले आप तो इसको कंबाइन करके पहली दूसरी तीसरी कर लीजिए, पहला दूसरा तीसरा, इसको हम कंबाइन कर दे रहे हैं तीनों को। तो यहाँ पर देखिए तो तीन इसमें भी है और तीन इसमें भी है, यानी तीन वाली संख्या इसमें भी है और दूसरा वाला में भी है। तो यहाँ पर दिया है चार यूनिट, लेकिन यहाँ पर दिया है सोलह यूनिट। तो हम इसमें चार यूनिट से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो तीसरी संख्या सोलह बराबर हो जाएगा। तो पहला संख्या हो जाएगा कितना, चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार एक कम चार, और दूसरा संख्या हो जाएगा नौ, यहाँ पर देखिए, और तीसरा संख्या हो गया सोलह, ठीक है। और टोटल का योग आपको एक सौ सोलह दिया है। देखिए तो यूनिट में कितना का योग हो रहा है, नौ चार तेरह और तेरह सोलह उनतीस, उनतीस यूनिट का वैल्यू आपको दिया है एक सौ सोलह। तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, उनतीस उनतीस चौके, हाँ उनतीस चौके एक सौ सोलह, चार। तो अब पूछ रहा है कि दूसरी संख्या क्या होगी, तो दूसरी संख्या नौ यूनिट है, तो नौ मल्टीप्लाई बाई चार यानी कि छत्तीस हो गया, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर सेकेंड, बोल रहा है कि नौ पाँच आठ नौ नौ सात आठ नौ आठ की माध्यिका यानी मीडियन, बहुलक, मोड और यानी मीन क्या होगा। देखिए माध्यिका यानी मीडियन, बहुलक यानी कि मोड और माध्य यानी कि मीन क्या होगा। तो बहुलक तो सबसे पहले निकालना आसान है कि जो सबसे ज़्यादा बार आए, तो ज़्यादा बार कौन आ रहा है, नौ, अरे दो एक तीन एक चार बार नौ आ रहा है, तो इसमें तो बहुलक होगा नहीं आठ, ये सब हो सकता है, ठीक है। तो आइए निकालते हैं माध्यिका सबसे पहले। तो माध्यिका कैसे निकालते हैं, आपको मैंने कई बार बताया है कि जब संख्या दिया गया है और उसका माध्यिका निकालना है तो संख्या को आरोही क्रम में सजाओ, यानी बढ़ते क्रम में सजाओ, और जो एग्जैक्ट बीच में आए यानी सभी संख्या के जो बीच में संख्या आए वही आपका माध्यिका होती है। जैसे कि देखिए यहाँ पर मैं इसको बढ़ते क्रम में सजा दे रहा हूँ, पाँच सात, उसके बाद क्या है, पाँच सज गया, सात सज गया, तो आठ सजाइए, एक दो तीन बार आठ है तो एक दो तीन बार आठ, उसके बाद नौ को सजाइए तो एक दो तीन चार नौ है, एक दो तीन चार नौ है। अब इसके एग्जैक्ट बीच में देख लीजिए कौन संख्या आ रही है, वही आपका माध्यिका होगा। तो देखिए तो आठ आपका एग्जैक्ट बीच में आ रहा है, देखो तो चार संख्या इधर से हम छांट दिए और चार संख्या इधर से छांट दिए तो एग्जैक्ट बीच में आठ आ गया, तो माध्यिका आपको आठ होगा। ठीक है, माध्यिका यहाँ पर तो नौ दिया है, कैंसिल। अब आपको छांटना रह गया सी और डी में, तो माध्यिका कितना आ गया है आठ और बहुलक कितना हो गया नौ, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट करता है वही बहुलक होता है। अब निकालना रह गया आपको माध्य। तो माध्य निकालने के लिए सबसे आसान तरीका है कि टोटल को जोड़ दो और जितनी संख्या है उतना से भाग दे दो, माध्य निकल जाएगा। जैसे देखो नौ का नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, चार चालीस, चार चौवालीस, छः पचास, दो बावन, आठ साठ, साठ सड़सठ, सड़सठ, तीन सत्तर, दो बहत्तर हो गया टोटल योग। और संख्या कितना है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ से भागा दे दीजिए तो नौ आठ बहत्तर, माध्य आपका आ गया आठ। तो माध्य कितना हो गया आठ। ऐसा ऑप्शन खोज लीजिए, आठ नौ आठ कौन है, आठ नौ आठ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री बोला है कि एक व्यवसायी जो है साठ रुपया प्रति किलो, यहाँ पर ध्यान दीजिए, वाली चाय तथा पैंसठ रुपया प्रति किलो वाली चाय को किस अनुपात में मिलाए ताकि मिश्रण को अड़सठ पॉइंट दो रुपये प्रति किलो के भाव से बेचने पर उसे दस परसेंट का लाभ हो। देखिए तो एलिगेशन का सवाल हो गया ये तो। यहाँ पर साठ रुपया प्रति केजी है, यहाँ पर पैंसठ रुपया प्रति केजी है, और बोल रहा है कि टोटल को मिलाकर यानी मिश्रण को मिलाकर अड़सठ दशमलव दो रुपया प्रति केजी के भाव से बेच रहा है तो उसको दस परसेंट का लाभ हो रहा है। तो यहाँ पर जब हम सीपी लिख रहे हैं और यहाँ पर सीपी, तो टोटल में भी हमें सीपी लिखना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर तो दस परसेंट लाभ बोल रहा है तो उल्टा गुणा कर दीजिए, यानी अड़सठ पॉइंट दो और दस परसेंट लाभ है तो सीपी पर लाने के लिए सौ बाई एक सौ दस। ठीक है, ये तो बहुत बार मैं बताया हूँ कि सीपी से एसपी पर कैसे जाते हैं और एसपी से सीपी पर कैसे जाते हैं, अगर आप मेरे सेट में अगर देखते होइएगा सेट को तो। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आप कैलकुलेशन थोड़ा सा कर लीजिए, यहाँ से दशमलव हटाकर बट्टे में दस कर दीजिए तो दस दहा में हो जाएगा सौ और दस से दस कैंसिल तो ग्यारह छः के छाछठ और ग्यारह दूनी के बाईस आपका आ गया बासठ। तो ये कितना हो गया साठ, बासठ में से साठ गया दो और पैंसठ में से बासठ गया तीन, यानी आपका आंसर आ गया तीन अनुपात दो में मिलाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आइए क्वेश्चन नंबर फोर, बोला है आठ सौ और ग्यारह सौ, ग्यारह सौ है ना, ग्यारह ढाई सैकड़ा हजार, ठीक है, ग्यारह सौ के बीच सेवेंटी नाइन से विभाज्य सभी संख्याओं का योगफल क्या होगा। देखिए एक तो आपका नियम है कि आठ सौ के बाद देखिए तो कौन संख्या सेवेंटी नाइन से विभाज्य हो रहा है, तो उनहत्तर उनासी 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 दहा में सात सौ नब्बे, ग्यारह से करना पड़ेगा, तो ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ग्यारह नवा निन्यानवे, ग्यारह साते सतहत्तर, सतहत्तर तीन अस्सी छः छियासी, यानी पहला संख्या आपका आठ सौ उनहत्तर हो जाएगा और लास्ट वाली संख्या कितना हो जाएगा, एक का ग्यारह सौ, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ में आप सेवेंटी नाइन से भाग दो तो, तो ये हो जाएगा वन बार में वन, तो कितना बचा सेवेंटी नाइन। अच्छा के बीच बोल रहा है ना, तो एक पहले कर लेंगे एक हज़ार नब्बे। आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ, पहले थोड़ा सा ये वाला देख लीजिए, यहाँ पर सेवेंटी नाइन, ठीक है, तो ग्यारह दस हज़ार निन्यानवे, अरे दस सौ निन्यानवे, क्योंकि बीच में बोल रहा है, ग्यारह सौ को एग्जैक्ट नहीं लेंगे, बीच में लेंगे, ठीक है। तो वन बार में सेवेंटी नाइन बचा कितना थर्टी, और ये हो गया नौ, तो उन्नासी तिया आतिरी के चौबीस, ठीक है, तीन से कर लीजिए, तो उनतीस सत्ताईस के सात और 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 तीन सात इक्कीस, इक्कीस बाईस तेईस, ठीक है, इक्कीस बाईस तेईस, यानी दो सौ सैंतीस आ जा रहा है, कुछ यहाँ पर रिमाइंडर बच जा रहा है। तो इसका मतलब है कि तेरह से न करके आप क्या कीजिए, तेरह से न करके या फिर जितना रिमाइंडर बच रहा है उतना घटा लीजिए यार। नौ में से सात गया दो और दस में से तीन गया सात, बहत्तर घटा लो, एक हज़ार निन्यानवे, दस सौ निन्यानवे माइनस बहत्तर, तो ये कितना हो जाएगा, नौ में से दो गया सात और नौ में से सात गया दो, एक हज़ार सत्ताईस। ये देखिए लास्ट का नंबर हो गया एक हज़ार सत्ताईस, ठीक है। इसको मारो गोली, तो बेसिक कैलकुलेशन रहा, ठीक है। अब यहाँ पर एन बराबर निकालना चाहें तो एन बराबर क्या होता है, ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. तो ए एन कितना है, एक हज़ार सत्ताईस माइनस आठ सौ उनहत्तर और बराबर हो जाएगा N minus one into D. घटा लीजिए, घटाइए घटाइए घटाइए, कैलकुलेशन कीजिए, यानी सत्रह में से नौ गया नौ आठ नौ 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 नौ, सत्रह में से नौ आठ सत्रह, आठ बचा और ये हो गया आपको ग्यारह, तो छः पाँच ग्यारह, अच्छा ये हो गया ग्यारह, तो छः पाँच ग्यारह, कुछ गड़बड़ है क्या दया, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, छः पाँच ग्यारह सही है। और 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 यहाँ पर देखिए तो ये हो गया नौ, नौ में से आठ गया एक, एक सौ अंठावन, और डी से यहाँ पर भाग दे दीजिए सेवेंटी नाइन से, और एन बराबर लिखना है तो वन जोड़ दीजिए, तो ये कितना हो गया उनहत्तर से दो बार में ये हो गया दो एक तीन, एन बराबर आपका आ गया तीन।
मेरे दोस्त बहुत लंबा कैलकुलेशन इस प्रकार से जा रहा है। देखो एन बराबर अभी तीन आ गया तो अभी जोड़ पूछ रहा है कि संख्या का योगफल कितना है, तो योगफल कैसे निकालेंगे, एस एन बराबर निकालते हैं N by two into A plus A N, यानी पहला संख्या अंतिम संख्या, ठीक है। तो एन बराबर तीन बटे में दो, आपका ए कितना है, ए हो जाएगा आपको आठ छः नौ यानी आठ सौ उनहत्तर प्लस लास्ट संख्या एक हज़ार सत्ताईस। अब इसका कैलकुलेशन करके आप लाएंगे तो ऑप्शन नंबर बी आएगा। लेकिन मैं इसके लिए आपको एक दिमाग लगाने वाली बात बताता हूँ, ठीक है, उस पर आप लोग दिमाग लगाइए जा लगाइएगा। अगर इतना करोगे तो आपका समय बहुत ही बेस्ट होगा। आप कितना ही फास्ट कैलकुलेशन, कितना भी फास्ट कैलकुलेशन कीजिए ना, यहाँ पर एक प्राइम नंबर दे दिया है सेवेंटी नाइन, जो कि जल्दी किसी से विभाज्य है ही नहीं है। जल्दी क्या मतलब किसी से विभाज्य है ही नहीं है। तो हम देखते हैं कि 800 और 1100 के बीच बोल रहा है कि 79 से विभाज्य सभी संख्याओं का योगफल क्या है। तो मेरे दोस्त जितनी भी संख्याएं जो होगी यानी 79 से विभाज्य है तो उसका योगफल जो है यानी उसका सम वो भी तो 79 का मल्टीपल ही होगा। थोड़ा सा अगर एक्स्ट्रा दिमाग लगाकर सोचिएगा अस्थिर दिमाग से, तो बोल रहा है कि 79 से विभाज्य सभी संख्या का योगफल, तो सभी संख्या को जोड़ देंगे तभी भी संख्या 79 से तो विभाज्य होबे करेगी। जबकि आप 79 से भाग देकर देखिए ये संख्या नहीं कट रहा है, ये संख्या नहीं कट रहा है, सिर्फ और सिर्फ बी कट रहा है, आपका आंसर बी हो जाता देखते देखते, ठीक है। नहीं तो बेसिक से बनाइएगा तो यही आपका कैलकुलेशन रहा जो कि बहुत ही लेंदी है, ठीक है। तो इस पर ज़्यादा समय नहीं लेते हैं, आइए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर बढ़ जाते हैं। बोला है कि साइन थीटा बटे में cos theta plus cos theta बटे में साइन थीटा का होल स्क्वायर बराबर क्या होगा, क्या होगा देखो तो इसका बटे पर का जोड़ कर लो तो हो जाएगा sine square theta cos square theta, ये हो जाएगा sine square theta plus cos square theta बटे में cos theta into sine theta. मेरे दोस्त बट्टे पर का जोड़ कर दिए, आपको ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। बटरफ्लाई मेथड से जैसे एक बाई दो है प्लस दो बाई तीन है तो हम क्या करते हैं तीन एक तीन और दो दूना के चार, सात बटे में तीन दूना के छः, वही यहाँ पर किए हैं, ठीक है। तो ये होगा साइन स्क्वायर थीटा और कोस स्क्वायर थीटा वन होता है तो वन का स्क्वायर वन ही हो जाएगा, और ये हो गया cos square theta into sine square theta, क्योंकि स्क्वायर दोनों पर है, तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स बोल रहा है राम और मोहन की उम्र में चार अनुपात पाँच का अनुपात है। देखो राम है, राम मोहन चार अनुपात पाँच, राम अनिल पाँच अनुपात छः इनका है, राम और अनिल का है अनिल पाँच अनुपात छः। बोला यदि तीनों की उम्र का योग सिक्सटी नाइन वर्ष हो तो मोहन की उम्र, तो सबसे पहले सबको कंबाइन कर दीजिए राम मोहन और राम अनिल को। तो देखो तो राम कॉमन है और इसमें राम पाँच यूनिट है और इसमें राम चार यूनिट है, तो पहला वाला में आप पाँच से मल्टीप्लाई कर दीजिए और दूसरा वाला में चार से। तो इसमें जब हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच चौके बीस और मोहन हो जाएगा पच्चीस, और इसमें हम करेंगे चार से मल्टीप्लाई क्योंकि राम को बराबर करना है, राम दोनों में है कॉमन, तो चार पाँच बीस हो ही गया राम, और चार छः के चौबीस हो जाएगा अनिल, और टोटल आपको दिया है सिक्सटी नाइन। टोटल कितना हो गया पैंतालीस, अरे पच्चीस और चौबीस, चौबीस चौबीस पच्चीस चौबीस उनचास और उनहत्तर, ठीक है उनचास बीस उनहत्तर, और उनहत्तर यूनिट का वैल्यू आपको उनहत्तर ही दिया है, ठीक है। तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया एक। तो अब पूछा है कि मोहन की उम्र, तो मोहन कितना है पच्चीस यूनिट, तो पच्चीस वर्ष हो गया यार। ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन, बोला है कि ए माइनस एक्स बट्टे में ए, ध्यान दीजिएगा एल्जेब्रा का क्वेश्चन है, plus two A minus x बट्टे में two A is equal to three A minus x बट्टे में थ्री ए है, तो एक्स का वैल्यू आपको फाइंड करना है मेरे दोस्त। ये तो या तो आप इसका कुछ वैल्यू पुट कर लीजिए, ए का निकाल लीजिए, आप फिर बहुत ही सिंपल इक्वेशन है, आप इसे बेसिक से भी हल करोगे तो आप सेकेंडों में हल कर सकते हो। जैसे देखो मैं यहाँ पर हल कर दे रहा हूँ, बट्टे पर का जोड़ कर दे रहा हूँ, इसका एलसीएम लोगे तो कितना हो जाएगा ए ए टू ए, तो हो जाएगा टू, तो हो जाएगा two A minus two x, ये हो जाएगा प्लस टू ए और माइनस एक्स बराबर हो जाएगा आपको थ्री ए माइनस एक्स बटे में थ्री ए, ठीक है। ए ए आपका कैंसिल हो गया। अब देखो तो कितना हो गया, ये दो ए दो ए चार ए, तो हो जाएगा चार तिहाई बारह ए, यहाँ तीन से मल्टीप्लाई कर दिए तिर्यक, ये हो जाएगा दो एक्स माइनस एक्स तो माइनस थ्री एक्स, तो माइनस हो जाएगा नाइन एक्स, ठीक है, माइनस नाइन एक्स बराबर यहाँ पर तीन दुना के हो जाएगा छः ए माइनस दो एक्स, ठीक है। देखो तो अगर हम छः ए को इस साइड लाते हैं तो माइनस हो जाएगा, तो बारह में से छः गया छः ए बराबर इधर प्लस जाएगा, तो नौ में से दो गया आपका सात एक्स, तो एक्स बराबर कितना आ गया छः ए बटे में सेवन, ठीक है। इतना सिंपल कैलकुलेशन था, आप डायरेक्ट कर सकते हो, या फिर ए का कुछ वैल्यू पुट कीजिए, जैसे पुट वन, और जो वैल्यू पुट करने के बाद आपका रिजल्ट आया, ऑप्शन में भी ए का वैल्यू पुट करके आप आंसर लिख सकते हो, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लेक्स करके देता और जटिल देता तब हम पुटिंग मेथड का उपयोग करते, लेकिन इतना सिंपल आपका इक्वेशन दिया है तो आप डायरेक्ट हल कर सकते हो, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर एट बोला है अमन के सात बच्चे थे जब उसकी औसत उम्र बारह वर्ष थी, ठीक है। तब छह वर्ष का बच्चा जो है मर गया, यानी ठीक है भाई मर गया था, बचे हुए छह बच्चों की औसत आयु कितनी थी। देखो तो यहाँ पर औसत आयु बारह है और टोटल कितने बच्चे हैं सात, तो बारह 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 सातों रहेगा, तो बारह सात टोटल योग कितना हो जाएगा चौरासी। अब बोल रहा है कि छह वर्ष का एक बच्चा जो है वो मर गया, ठीक है, तो छह वर्ष का बच्चा को माइनस कर लो, तो अब वो योग कितना हो जाएगा चौरासी में से ठग गया अठहत्तर, और पूछ रहा है कि बचे बचे हुए छह बच्चों का औसत, तो औसत कैसे निकालते हैं, योग बटे में संख्या, तो योग आपको अठहत्तर है और बटे में छह कर दीजिए संख्या, तो कितना आ गया तेरह वर्ष। अरे मेरे दोस्त बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, सिर्फ आपको सोचने का फर्क है। बोल रहा है कि अमन के सात बच्चे हैं जब उसकी औसत उम्र बारह वर्ष थी, ठीक है, तो औसत उम्र बारह है तो बारह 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 सातों का होगा, तो टोटल योग हो जाएगा बारह सत्ते चौरासी। अब बोल रहा है कि एक छह वर्ष का बच्चा जो है मर गया, तो छह वर्ष उसमें से माइनस कर लेंगे, तो अब टोटल उम्र हो गया अठहत्तर, तो एक बच्चा भी गायब हो जाएगा, तो अब छह बच्चा ना बचा, तो छह बच्चा जब बचा तो टोटल योग बटे में संख्या बराबर औसत, ये तो बात आप जानते होंगे, ठीक है, तो ये हो गया तेरह वर्ष। आइए क्वेश्चन नंबर नाइन, बोला एक बेलन तथा शंकु के आधार की त्रिज्या एवं ऊंचाइयां समान है, उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा। देखो तो बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, और उसका अनुपात निकालना है शंकु से, ठीक है, एक by three pi r square h. और यहाँ पर बोल रहा है कि शंकु के आधार की त्रिज्या, बेलन तथा शंकु के आधार की त्रिज्या एवं ऊंचाई समान है, आर और एच सब समान है, ठीक है। तो सबसे पहले तो पाई पाई को कैंसिल मार दो, ठीक है। यहाँ पर देखो तो आर स्क्वायर एच और आर स्क्वायर एच आपको समान है तो कैंसिल हो गया, सब बराबर है। तो अनुपात कितना आ गया, उसके आयतन का अनुपात, तो तीन अनुपात एक आ जाएगा। अरे मेरे दोस्त यहाँ पर तीन आ जाएगा, यहाँ मल्टीप्लाई में तो तीन अनुपात एक आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तीन अनुपात एक, तीन अनुपात एक, तीन अनुपात एक, ठीक है, तीन अनुपात एक। कौन ऑप्शन है, ऑप्शन बी, बी ले लो। आओ नेक्स्ट दस, बोला अगर ब्याज वार्षिक संयोजित किया जाता है तो टेन परसेंट की दर से दो हजार रुपयों पर तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। देखो तो कितना है दस परसेंट, तो दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना हो जाएगा, दस बटे में सौ यानी एक बटे में दस, यानी राशि जो है दस से ग्यारह हो जा रही है। और समय कितना है तीन वर्ष, तो इसका क्यूब कर दीजिए, ठीक है। रेशियो मेथड से बना रहे हैं, आप चाहो तो किसी भी और मेथड से बना सकते हो, सब आसान होता है, ठीक है, रेशियो मेथड, लेकिन रेशियो मेथड सबसे भी आसान होता है मेरे हिसाब से। तो दस दाम में सौ दाम में एक हज़ार, ये हो गया एक हज़ार, और ग्यारह का क्यूब होता है तेरह सौ इकतीस। ये क्या है आपका, ये प्रिंसिपल है, ये आपका अमाउंट है, और बीच में जो आता है वो आपका सी आई होता है, ठीक है। तो एक हज़ार का वैल्यू आपको क्वेश्चन में दिया है दो हज़ार, प्रिंसिपल जो है दो हज़ार है यानी टू के, तो कितना है दो गुना, तो सी आई कितना हो जाएगा तेरह सौ इकतीस और माइनस एक हज़ार कितना हो जाएगा तीन सौ इकतीस, तो तीन सौ इकतीस में भी दो से गुणा कर दीजिए, कितना हो जाएगा छः सौ बासठ।
सी आई आपका हो गया छः सौ बासठ। यार कुछ नहीं कि रेशियो मेथड से बनाए, बोला है कि ब्याज वार्षिक संयोजित किया जाता है दस परसेंट की दर से दो हज़ार रुपये पर तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा, तो दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू एक बाई दस यानी दस से ग्यारह हो जा रहा है, और वर्ष दिया है तीन वर्ष तो क्यूब कर दिए तो दस दाम में एक हज़ार, दस दाम में सौ दाम में एक हज़ार हो गया, और ग्यारह का क्यूब हो गया तेरह सौ इकतीस, और ये मूलधन को रिप्रेजेंट करता है और ये आपको अमाउंट को रिप्रेजेंट करता है, और बीच वाला जो डिफरेंट होता है वो आपको सी आई को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो मूलधन आपको दिया है दो हज़ार यानी एक हज़ार मल्टीप्लाई बाई दो, तो एक यूनिट का वैल्यू आपको दो आ गया, तो तीन सौ इकतीस यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, इसमें भी दो से मल्टीप्लाई कर दिए छः सौ बासठ रुपया, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बोला है अल्फा और बीटा समीकरण इतना के मूल्य हैं तो alpha cube plus beta cube, देखिए तो कितना सिंपल क्वेश्चन है। Alpha cube plus beta cube बराबर आप लिखना चाहें तो इसके लिए सूत्र पता है, अरे मेरे दोस्त होता है alpha plus beta into alpha square plus beta square minus alpha into beta, या फिर इसे थोड़ा सा और मॉडिफाई करना चाहो तो कर सकते हो alpha plus beta into alpha plus beta alpha square beta square को हम लिख सकते हैं अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर। लेकिन जब इसका होल स्क्वायर लिखते हैं तो एक चीज़ आपको ध्यान देना होगा कि A square plus B square plus two A B extra आ जा रहा है, तो इसमें से टू ए बी घटा लेंगे तो माइनस टू ए बी कर लेंगे, जबकि माइनस ए बी पहले से है तो ये हो जाएगा माइनस थ्री ए बी, ठीक है, यानी थ्री अल्फा इंटू बीटा। आप वैल्यू पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अल्फा बीटा कितना है, अरे मेरे दोस्त इस इक्वेशन से आप अगर अल्फा प्लस बीटा निकालना चाहो तो minus B by A minus और माइनस बी है ये है तो माइनस बी बाई ए और ए का वैल्यू है एक, एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को ए कहते हैं, ठीक है, और यहाँ पर एक्स के कोफिशिएंट को बी कहते हैं और बी यहाँ पर दिया है बी ए और कांस्टेंट को सी कहते हैं, ठीक है, तो ये हो जाएगा बी, और अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है सी बाई ए, तो सी बट्टे में एक यानी कि सी, ठीक है, तो बैठा दीजिए तो ये हो गया बी और alpha plus beta alpha plus beta B square और minus three alpha into beta, तो थ्री अल्फा इंटू बीटा कितना है सी, तो सी हो गया, तो आंसर लिखना रह गया तो B cube minus three B C आपका आंसर हो गया, ठीक है। थोड़ा सा आपको ये फार्मूला याद रखने की आवश्यकता है। A cube plus B cube बराबर होता है A plus B into A square plus B square minus A into B, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर बारह, बोला एक मकान की कीमत चालीस हजार और उसमें रखे सामान की मूल्य जो है पंद्रह हजार रुपये है और उसमें रखी वस्तुओं को अग्नि के विरुद्ध, देखो ये फालतू वर्ड लिखा है, ठीक है, इतना समझो कि चार चार चालीस हजार कीमत की मकान है और उसमें पंद्रह हजार का सामान रखा गया है और बोल रहा है कि उसके मूल्य पर अस्सी परसेंट बीमा कराने पर, पूरा पर नहीं, सौ परसेंट पर नहीं, सिर्फ बोल रहा है कि अस्सी परसेंट पर बीमा कराने में कितना प्रीमियम प्रति वर्ष लगेगा, जबकि प्रीमियम जो है साढ़े सात परसेंट है, तो टोटल कितना रुपया हो गया, तो चालीस हजार और पंद्रह हजार हो गया पैंसठ हजार, पैंसठ हजार, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, पैंसठ पर हजार पर नहीं देना है तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू है, उस पर उसका अस्सी परसेंट पर हमें बीमा कराना है तो इसका अस्सी परसेंट। और प्रीमियम प्रतिवर्ष कितना लग रहा है, साढ़े सात परसेंट, तो इस पर साढ़े सात परसेंट कर दो। साढ़े सात परसेंट के लिए दशमलव हटाए तो यहाँ पर दस कर दिए और परसेंटेज के लिए सौ कर दिए, ठीक है। अब काट कूट लो, आपका आंसर आ जाएगा। देखो कैसे, दो तीन दो पाँच, अच्छा पाँच को तो शून्य आई नहीं, फालतू ही काट दिए, तो पच्चीस चौके सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, दो एक तीन शून्य यहाँ से गया, आपका कितना आ गया, चार से बीस चौके अस्सी, तीन जीरो जीरो, आपका यूनिट डिजिट तो जीरो आ रहा है, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, ठीक है। और बीस तिहाई साठ, पैंसठ मल्टीप्लाई बाई बीस तिहाई साठ कितना हो जाएगा, छः छः के छत्तीस, ओहो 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 ओहो, कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है दया, इतना तो ऑप्शन बहुत ज़्यादा आ जा रहा है। चालीस हज़ार और पंद्रह हज़ार, पचपन हज़ार ना होगा, अरे पचपन हज़ार होगा, पचपन। अब देखो तो छः पाँच तीस, छः पाँच तीस, तीन तैंतीस, कितना आ गया, तैंतीस सौ। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आइए क्वेश्चन नंबर तेरह, देखिए फालतू क्वेश्चन है, इसमें कुछ एरर है, ठीक है, आप लोग इसको देख लीजिएगा, अगर आपको सही लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। मैं इसको चेक किया, इसमें एरर था, कुछ और देना चाहिए था, यहाँ पर सिर्फ बी ए टी पैंसठ डिग्री दिया है तो बी डी ए पूछा है, बी डी ए यानी इस एंगल का मान पूछा है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसे एक बार देखिएगा और अगर मेरे से अगर गलती हो गया होगा मिस्टेक तो आप लोग बताइएगा, नहीं तो फिर इसको छोड़ दीजिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर चौदह, बोला है कि दस रुपये में ग्यारह की दर से कुछ टॉफियाँ खरीदा, यानी कोई बंदा है दस रुपया में ग्यारह की दर से कुछ टॉफियाँ खरीदी और उतना ही दस रुपये में नौ की दर से खरीदा, यानी दो प्रकार का टाफियाँ खरीदता है। यदि सभी टाफियाँ एक रुपये प्रति टाफी की दर से बेच दिया तो व्यापार में हानि मुनाफा का प्रतिशत क्या हुआ, कितना परसेंट हानि हुआ या फिर कितना प्रतिशत लॉस हुआ। देखो तो एक प्रकार की आपको टॉफी खरीद रहा है दस रुपया में ग्यारह के भाव से, तो कैसे लिखते हैं, रुपया बटा में वस्तु। अरे मेरे दोस्त आप सीआई में पढ़े होइएगा, माफ कीजिएगा सीआई में नहीं, ये आपको लाभ हानि का क्वेश्चन है, ठीक है, यानी प्रॉफिट लॉस का। तो लिखते हैं रुपया बटे में वस्तु, तो रुपया दस है और वस्तु आपको ग्यारह के भाव से बेची जा रही है, और वस्तु कितना यूनिट है, मान सकते हैं कि एक यूनिट है क्योंकि यहाँ पर मेंटेन तो नहीं किया है, बोल रहा है उतना ही उतना ही दस रुपया में नौ की दर से खरीदी, यानी दो प्रकार की टाफी आए। तो मान लीजिए कि एक यूनिट टाफी जो है इतना की दर से खरीदा और दूसरा यूनिट जो है यानी एक यूनिट दस रुपया में नौ की दर से खरीदा, ठीक है, ये हो गया आपको सीपी। और टोटल को मिला दिया ठीक है भाई। तो अब टोटल को मिला दिया तो एक यूनिट टाफी इस प्रकार की है और एक टाफी, एक यूनिट टाफी इस प्रकार की है, ठीक है, दोनों अलग अलग प्रकार की है। अब दोनों को मिला देंगे तो अब दो यूनिट ना टाफी हो जाएगा मेरे दोस्त, तो दो यूनिट टाफी हो गया। और इसको बोल रहा है कि एक रुपया में एक की दर से बेचा, देखो ना एक रुपया प्रति टाफी की दर से बेचा, यानी एक रुपया में एक टाफी, तो एक बट्टे में एक, रुपया बटे में भाव, ठीक है, रुपया बटे में वस्तु, ऐसे कर सकते हैं। तो अब देखिए तो कितना का लाभ हानि हुआ, दस नवा नब्बे ग्यारह दहा में, अरे दस नवा नब्बे ग्यारह दहा में एक सौ दस और नब्बे दो सौ और ग्यारह नवा निन्यानवे दूनी के एक सौ अंठानवे, तो सीपी और एसपी का रेशियो आ गया दो सौ एक सौ अंठानवे। तो दो सौ से एक सौ अंठानवे पर जाने में कितना की कमी, दो की कमी, ओवर टू हंड्रेड मल्टीप्लाई बाई सौ, सौ दूना के दो सौ, दो दो कैंसिल, कितना परसेंट, एक परसेंट लॉस आ गया, तो आपका आंसर हो गया एक परसेंट लॉस। या फिर इसे आप रुपया वस्तु लिखकर बना सकते हैं, ठीक है, वो मेरे हिसाब से सही नहीं है। उसमें आपको क्या करना रहता है, वस्तु को बराबर करना करना रहता है, ठीक है। अगर ये नियम आप सीख जाते हैं तो आप डायरेक्ट क्वेश्चन को बना पाइएगा, ठीक है, आपको लिखने की कुछ भी आवश्यकता नहीं है, देखते देखते क्वेश्चन बना पाइएगा। ये क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ठीक है, और कुछ क्वेश्चन आएंगे तो मैं दोनों मेथड से बताऊंगा, ऐसा बात नहीं है कि नहीं छोड़ दूंगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, बोला कि एक छिक्के को यानी एक क्वाइन है उसको छह बार उछाला जाता है, तो बताइए कितने प्रकार से चार हेड तथा दो टेल प्राप्त किया जाता है। देखो तो छह बार से उछाला तो इसका कितना तरीका हो जाएगा, फैक्टोरियल छः, और उसमें हमें खोजना है चार हेड और दो टेल, तो इसमें खोज लीजिए चार हेड को सजाने का तरीका फैक्टोरियल चार और दो टेल यानी फैक्टोरियल दो, आपका आंसर हो गया। फैक्टोरियल छः को लिख सकते हैं छः मल्टीप्लाई बाई पाँच मल्टीप्लाई बाई चार का फैक्टोरियल, फैक्टोरियल इस प्रकार से भी लिखा जाता है, और बट्टे में है चार का फैक्टोरियल और दो का फैक्टोरियल मतलब दो मल्टीप्लाई बाई एक, ठीक है। यहाँ पर चार का फैक्टोरियल कैसे लिखे, यहाँ पर समझो कि फैक्टोरियल छः का मतलब होता है छः पाँच चार तीन दो एक, ठीक है। तो छः पाँच लिखे और चार का फैक्टोरियल लगा दिए, ठीक है, तो वही बात हो गया। तो यहाँ से चार का फैक्टोरियल कैंसिल, दो तिहाई छः और पाँच तिहाई पंद्रह, ठीक है, आपका आंसर हो जाएगा पंद्रह, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। आइए क्वेश्चन नंबर सोलह, दस परसेंट, बीस परसेंट और तीस परसेंट के लगातार छूट क्या है। देखो बहुत सारे इसका नियम है, या तो सौ मानकर निकालो कि सौ परसेंट पर दस परसेंट आपको छूट दिया तो नब्बे हो गया, नब्बे पर बीस दिया तो नौ दूना के अठारह कैंसिल हो जाएगा, इस तरह निकालो। या फिर दूसरा मेथड होता है कि ये भी फार्मूला लगाओ, पहले दस परसेंट और बीस परसेंट का छूट दो और फिर तीस परसेंट का छूट दो, या फिर होता है इसको रेशियो मेथड। तो हम हमेशा आपको प्रीफर करते हैं कि रेशियो मेथड से बनाइए, ठीक है, लेकिन आपका मर्जी, आप किसी मेथड से बना सकते हो, लेकिन मैं आपको हमेशा सलाह देता हूं कि रेशियो मेथड से बनाइए। जैसे सी आई को मैंने बनाकर दिखाया तो रेशियो मेथड से दस परसेंट, तो दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना हो जाएगा, एक बाई दस, तो दस से नौ हो जाएगा।
और बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना हो जाएगा, बीस पाँच सौ यानी एक बट्टे पाँच, तो पाँच से चार हो जाएगा। तीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, दस तिहाई तीस और दस दहा में सौ, यानी दस से आपको सात हो जाएगा, दस में से तीन चला जाएगा। तो अब टोटल पर देख लीजिए कितना छूट हो गया, तो दस पाँच पचास, दहा में पाँच सौ, और ये हो जाएगा नौ चौके छत्तीस साते, छत्तीस साते कितना हो जाएगा, छत्तीस छके दो सौ सोलह, और दो सौ सोलह प्लस छत्तीस यानी कि दो सौ बावन, तो ये हो जाएगा आपको दो सौ बावन। ठीक है, तो अब रह गया कि पाँच सौ से देखना है कि दो सौ बावन जो है कितना परसेंट कमी है। तो आप ऐसे देखिए, देखो अगर सौ से मैं आपको बोलूं कि की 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 अस्सी, तो आप कहोगे कि सर ये बीस परसेंट कम है, डायरेक्ट बोलते हो। सौ से मैं कहूँ पंचानवे, तो आप कहोगे कि ये पाँच परसेंट कम है। वो उसी प्रकार अगर पाँच सौ की जगह पर हम सौ कर दें तो आप डायरेक्ट बोल सकते हो कितना परसेंट कमी है या फिर वृद्धि है। तो हम क्या किए कि यहाँ पर पाँच से भागा दे दें तो हो जाएगा, पाँच से भागा दे देते हैं तो ये हो जाएगा सौ, और यहाँ पर भागा देंगे पाँच से तो कितना हो जाएगा पचास पच्चीस, यानी पचास दाम में अढ़ाई सौ और पाँच चौके बीस, ठीक है, यानी पचास पॉइंट चार। तो डायरेक्ट आप बोल सकते हो सौ से पचास पॉइंट चार कितना वृद्धि कमी है, तो कहोगे कि उनचास पॉइंट उनचास पॉइंट छः परसेंट कम है। ठीक है, तो वहीं तो पूछ रहा है लगातार छूट कितना है, तो उनचास पॉइंट छः परसेंट। ठीक है, तीनों को जब हम कंबाइन कर दिए। आइए क्वेश्चन नंबर सत्रह बोल रहा है एक परीक्षा में एक विद्यार्थी ने बत्तीस परसेंट अंक प्राप्त किया तथा सोलह अंक से फेल हो गया। देखो इस प्रकार के क्वेश्चन में हम हमेशा बताते हैं कि पास बराबर पास कीजिए, यानी फेल क्यों किसी को कीजिएगा, सबको पास कीजिए। तो बत्तीस परसेंट बंदा प्राप्त किया लेकिन फेल हो गया सोलह अंक से, तो सोलह अंक इसको दे दो, बॉर्डर पर कर दो, कम से कम पास तो हो जाएगा। वहीं बात कर रहा है कि दूसरा विद्यार्थी छत्तीस परसेंट अंक प्राप्त किया, ये प्राप्त किया छत्तीस परसेंट और न्यूनतम उत्तीर्णांक से जो पासिंग मार्क्स था उससे दस अंक ज़्यादा लिया दिया, तो इसको भी बॉर्डर पर कर दो दस अंक को घटा करके, तो ये हो जाएगा दस अंक माइनस और ये हो जाएगा बराबर। तो कितना हो गया, बत्तीस में से छत्तीस गया या फिर छत्तीस में से बत्तीस गया चार परसेंट बराबर हो जाएगा सोलह दस छब्बीस, चार परसेंट बराबर छब्बीस। तो बोल रहा है कि न्यूनतम उत्तीर्णांक क्या है, तो न्यूनतम उत्तीर्णांक यहाँ से निकाल लो किसी एक इक्वेशन से, तो बत्तीस परसेंट और प्लस सोलह आपको न्यूनतम उत्तीर्णांक है, तो बत्तीस परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, चार परसेंट का वैल्यू छब्बीस, तो इसमें जब हम आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ चौके बत्तीस हो जाएगा यहाँ से जब हम आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ चौके बत्तीस हो जाएगा, तो छब्बीस में भी आठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो बत्तीस परसेंट को आप क्या लिख सकते हो, देखो तो यहाँ पर चार परसेंट मल्टीप्लाई बाई आठ, चार आठ बत्तीस हो जाएगा, प्लस सोलह, और चार परसेंट का वैल्यू यहाँ पर छब्बीस दिया है। अगर उस तरह समझ में नहीं आता है तो इस तरह समझ में आना चाहिए। और चार परसेंट का वैल्यू छब्बीस, तो छब्बीस मल्टीप्लाई बाई आठ प्लस सोलह, आठ छः के अड़तालीस के आठ और आठ छः के अड़तालीस। अच्छा अच्छा यहाँ पर प्लस करना है, आठ छः के अड़तालीस और आठ आठ सोलह, यानी कि यूनिट डिजिट कितना आ गया छः, काम तो बनेगा नहीं, ठीक है। मैंने सोचा कि यूनिट डिजिट से हो जाएगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पर कुछ गड़बड़ कर दिया दया। तो क्या करते हैं, हल ही कर लेते हैं। देखो तो, या फिर हो जाएगा क्या यार, आठ छः के अड़तालीस तो आठ और प्लस छः यूनिट डिजिट है तो आठ छः चौदह, यार यूनिट डिजिट चार हो जा रहा है, आपका आंसर हो गया दो सौ चौबीस, ठीक है। या फिर डायरेक्ट गुणा करके जोड़ लो, छब्बीस में आठ से गुणा करो और सोलह जोड़ लो। आइए क्वेश्चन नंबर सत्रह अठारह, बोला एक व्यक्ति निश्चित गति से चलता है और अपनी मंजिल पर एक घंटा चालीस मिनट में पहुंच जाता है, जो कि छः किलोमीटर दूर है। यदि उसने दौड़कर यह दूरी एक घंटा बीस मिनट में तय की तो गति में अंतर कितना हो गया, यानी डिफरेंट पूछ रहा है। तो v बराबर क्या हो जाएगा, v two minus V one, V two minus V one, V two कितना है, यहाँ पर समय दिया है एक घंटा बीस मिनट, तो एक घंटा बीस मिनट का मतलब क्या हो गया, बीस मिनट मतलब बीस बाई साठ, इसको हम घंटा में कर दिए तो बीस तिहाई साठ, अच्छा अच्छा बीस एक बीस और बीस तिहाई साठ, तो कितना हो गया तीन एकम तीन, एक चार बट्टे में तीन, ये हो गया चार बट्टे में तीन घंटा। और ये कितना हो जाएगा एक घंटा चालीस मिनट, यानी चालीस बट्टे में साठ, बीस दूनी के चालीस, बीस तिहाई साठ, तीन एक तीन दो पाँच बाई तीन घंटा ये हो गया, ठीक है। तो we to हो गया आपको दूरी बाई चाल, अरे दूरी बाई समय, तो छः बटे में चार और बटे में तीन और माइनस दूरी बटे में आपको समय, तो ये हो गया पाँच बाई तीन, ठीक है। तो तीन आपको ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा अट्ठारह बटे में चार माइनस अट्ठारह बटे में पाँच, कितना आ गया अठारह पाँच नब्बे, अठारह चौ बहत्तर, अठारह बचे में तो बह अठारह पाँच नब्बे और अठारह चौ बहत्तर, नब्बे में से बहत्तर गया अठारह और पाँच चौके बीस, ठीक है। तो दो नवा अठारह, दो दाम में बीस, दशमलव नौ किलोमीटर पर घंटा आपको चाल में डिफरेंट हो जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, थोड़ा सा यहाँ पर आपको कैलकुलेशन करना था। आइए क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बोला है कि एक थैले में पांच हरी और सात लाल गेंद है, दो गेंदों को एक साथ निकाला जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है यानी प्रोबेबिलिटी है कि एक हरी है और शेष लाल हो, कि एक हरी और शेष लाल हो, मतलब इसका क्या हुआ यार, इसकी क्या परीक्षा होगी कि एक हरी और शेष लाल हो। अच्छा, एक हरी और शेष लाल मतलब कि एक ही लाल होगा यार, दो गेंदे निकाल रहे हैं यहाँ पर, देखो ना, दो गेंद निकाल रहे हैं और एक हरा हो रहा है और शेष लाल, तो एक लाल हो जाएगा। ठीक है, मैं कंफ्यूज हो गया था। ठीक है, तो पाँच सी वन, हरा में से एक निकाल लिए तो इसको पाँच सी वन, और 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 एक हरा हो, और और का मतलब हमेशा आपको बताते हैं, और मतलब गुणा परमुटेशन कॉम्बिनेशन में या मतलब प्लस। ठीक है, इस बात को हमेशा याद रखिए। तो गुणे सात में से एक निकाल लीजिए, एक लाल हो, और टोटल परिणामों की संख्या कितना हो जाएगी, पाँच सात बारह, और बारह में से आपको दो चला गया। तो बस आप इसको हल कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो एन सी आर बराबर क्या होता है, आपको हमेशा मैं समझाता हूँ कि N C R N C R बराबर होता है एन का फैक्टोरियल बट्टे में एन माइनस आर का फैक्टोरियल इंटू आर का फैक्टोरियल। तो ऐसे ही तोड़ लो, पाँच सी वन यानी पाँच का फैक्टोरियल, पाँच माइनस एक यानी चार का फैक्टोरियल इंटू एक का फैक्टोरियल, कोई प्रभाव नहीं, ये हो जाएगा सात का फैक्टोरियल, सात माइनस एक यानी छः का फैक्टोरियल बट्टे में हो जाएगा बारह का फैक्टोरियल, और बारह में से दो गया दस का फैक्टोरियल इंटू दो का फैक्टोरियल। ठीक है, तो पाँच का फैक्टोरियल को आप लिख सकते हैं पाँच मल्टीप्लाई बाई चार का फैक्टोरियल और बट्टे में चार का फैक्टोरियल, और इसको लिख सकते हैं सात का फैक्टोरियल को छः का फैक्टोरियल लिख सकते हैं और मल्टीप्लाई बाई सात लिख सकते हैं, और बट्टे में छः का फैक्टोरियल और बट्टे में है बारह का फैक्टोरियल को आप लिख सकते हैं बारह मल्टीप्लाई बाई ग्यारह मल्टीप्लाई बाई दस का फैक्टोरियल और बट्टे में दस का फैक्टोरियल मल्टीप्लाई बाई दो। ठीक है, दो का फैक्टोरियल दो मल्टीप्लाई बाई एक आपका दो ही हो जाएगा। ठीक है, काट लीजिए, चार का फैक्टोरियल चार का फैक्टोरियल कैंसिल, सात का फैक्टोरियल अरे छः का फैक्टोरियल से छः का फैक्टोरियल कैंसिल, सात पाँच पैंतीस ऊपर आ गया, नीचे कितना आ गया दस का फैक्टोरियल कैंसिल, दो छः के बारह यानी ग्यारह छः के छाछठ, तो पैंतीस बटा में छाछठ आपका आंसर हो गया, ऑप्शन नंबर कुछ है ए। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। बोला है कि 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी 75 किलोमीटर पर घंटा की औसत चाल से जा रही है और दूसरी रेलगाड़ी जो है 250 मीटर लंबी है और 35 किलोमीटर पर आवर की औसत चाल से जा रही है। अच्छा, विपरीत दिशा में आ रही है वो, तो दोनों रेलगाड़ी कितने समय बाद एक दूसरे को पार करेगी। देखो तो एक ऐसे जा रही है मान लीजिए और इधर से एक आ रही है, और एक की लेंथ है 200 मीटर और दूसरे की है आपको 250 मीटर। एक की चाल है 75 किलोमीटर पर आवर और दूसरे की चाल है 35 किलोमीटर पर आवर। तो मान लीजिए इस किसी पॉइंट पर मिली तो एक दूसरे को पार कब करेगी, यानी ये अपनी टोटल लंबाई पार करेगी और ये भी अपनी टोटल लंबाई इस पॉइंट पर पार करेगी।
तो यानी टोटल दूरी आपका इसके लिए हो जाएगा इनके लंबाइयों का योग, तो कितना हो गया दो अढ़ाई सौ और दो सौ, साढ़े चार सौ योग हो गया इसका। और बट्टे में चाल, तो चाल आप कैसे लिखते हो, जब एक ही दिशा में जाती है तो चाल को हम लोग माइनस कर लेते हैं, यानी सापेक्ष वेलोसिटी उसको बोलते हैं, यानी जो ज़्यादा जिसका चाल रहता है उसके चाल में से हम कम वाली के चाल को माइनस कर देते हैं जब एक दिशा में जाती है तब। लेकिन जब विपरीत दिशा की बात किया जाता है तो चाल दोनों का ऐड हो जाता है, तो पचहत्तर और पैंतीस कितना हो जाएगा एक सौ दस, जबकि एक सौ दस किलोमीटर पर आवर में दिया है तो इसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर दीजिए, क्योंकि सेकंड सेकेंड में आपको आंसर लिखना है, तो हो जाएगा पाँच बाई अठारह से गुणा, तो अठारह को हम ऊपर कर देते हैं, ठीक है, अठारह ऊपर हो गया, बस काट कूट लीजिए, आपका आंसर आ गया। जीरो जीरो कैंसिल, पाँच नवा पैंतालीस, अठारह नवा एक सौ बासठ, बट्टे में ग्यारह, यहाँ तो कटेगा नहीं लेकिन ऑप्शन तो बड़ा सुंदर सुंदर दिया है तो कटा लीजिए। ग्यारह इकाई में ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह पाँच बावन, तो ग्यारह चौवालीस, चौदह पॉइंट समथिंग आपका आंसर आएगा, जो कि इसमें है नहीं, ठीक है। तो आप पंद्रह के करीब मार सकते हो, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन तो है ही नहीं चौदह पॉइंट में, तो पंद्रह मार लीजिए। और इसमें एक एरर था, जानते हो क्या, जब इसका मैं सोल्यूशन देखा तो यहाँ पर पैंतीस किलोमीटर न देकर तैंतीस किलोमीटर देकर क्वेश्चन को बनाया था, तो आपका आंसर आ जा रहा था पंद्रह सेकेंड, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जब पैंतीस दिया है तो मैं क्यों इसको तैंतीस करूँ, ठीक है, तो आप इसी पर बना लीजिए, चौदह पॉइंट समथिंग आएगा यानी पंद्रह सेकेंड के करीब, तो पंद्रह सेकेंड मार लीजिए। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बोला कि निम्न में से इकहत्तर से विभाजित होने वाली चार अंकों की न्यूनतम संख्या, ठीक है भाई, इकहत्तर से भाग देना पड़ेगा, कोई उपाय, इकहत्तर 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 तो आपको प्राइम नंबर है मेरे दोस्त, और प्राइम नंबर है तो इसका कोई फैक्टर तो होगा नहीं, तो डायरेक्ट भाग दीजिए। तो एक हज़ार पैंसठ में आप इकहत्तर से भाग दोगे तो कितना हो जाएगा, इकहत्तर एक कम इकहत्तर, छः में से एक गया पाँच और हो गया तीन, हो गया पाँच, पाँच से तो पाँच से हो जाएगा पाँच एकम पाँच, पाँच सात पैंतीस, कट गया यार, तो आपका आंसर हो जाएगा एक हज़ार पैंसठ। लेकिन रिस्क नहीं लीजिए, एक हज़ार चौरानवे अब तो होगा नहीं, एक एक हज़ार छः और एक हज़ार छप्पन को भी चेक आप लोग कर लीजिएगा, क्योंकि बोल रहा है न्यूनतम संख्या, तो हो सकता है कि इससे न्यूनतम जो है एक हज़ार छः कट जाए या फिर एक हज़ार छप्पन कट जाए, लेकिन ऑप्शन में पहले ही ऑप्शन चेक किए, अगर नहीं हुआ तो इसका मतलब है कि वहीं हो जाएगा, ठीक है। इतना डिटेल्स में तो इतना आपसे तो भरमाएगा नहीं एग्जामिनर, या फिर भरमा भी सकता है, ठीक है। तो आप लोग पहले इसको चेक कर लीजिएगा, उसके बाद इसको चेक कीजिएगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बोला है इंद्र चंद्र अकेले अकेले काम को, यहाँ पर पेज है, अच्छा पेज तो है, बोला है इंद्र चंद्र अकेले अकेले काम को क्रमशः बीस तथा अस्सी दिन में समाप्त कर सकते हैं, ठीक है।
इंद्र ले रहा है बीस दिन और चंद्र ले रहा है अस्सी दिन। इंद्र काम शुरू करता है और तीन दिन काम करता है और पाँच दिनों के लिए छुट्टी ले लेता है, जिसके दौरान चंद्र काम जारी रखता है। कार्य पूरा होने तक यह काम जारी रखता है। तो कार्य पूरा करने में कुल कितने दिन लगे? देखो इंद्र है और चंद्र है, यहाँ पर समझो इंद्र और चंद्र, एक बोल रहा है बीस दिन, यहाँ पर क्वेश्चन मुझे दिख नहीं रहा है तो क्वेश्चन को थोड़ा सा निकाल लेने दीजिए, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, इंद्र बीस दिन और चंद्र ले रहा है अस्सी दिन, तो इसका एलसीएम लेकर टोटल वर्क कंसीडर कीजिए, तो एलसीएम हो गया आपको अस्सी और मान लीजिए कि ये टोटल वर्क है, ठीक है। तो एफिशिएंसी निकाल लीजिए, तो टोटल वर्क बट्टे में डे, ये डे दिया है, तो एफिशिएंसी हो गया बीस चौके अस्सी और अस्सी एकम एक अस्सी। अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, आप भी क्वेश्चन देखिए कि इंद्र काम शुरू करता है और तीन दिन करता है और पाँच दिन के लिए छुट्टी ले लेता है, तो तीन दिन किया, तो तीन दिन करेगा चार के एफिशिएंसी से तो बारह काम को तो फिनिश कर देगा, तो टोटल काम अस्सी करना है और बारह काम कर दिया इंद्र, तो अब काम बचा अड़सठ और वो पाँच दिन के लिए अब रेस्ट, रेस्ट कर रहा है, ठीक है। तो पाँच दिन अब बोलता है कि चंद्र काम जारी रखता है, यहाँ पर देखो ना, जिसके दौरान चंद्र काम जारी रखता है, तो पाँच दिन तक काम किया, ठीक है, तो पाँच दिन काम किया, तो पाँच दिन में कितना यूनिट काम करेगा, पाँच यूनिट, क्योंकि एक एफिशिएंसी से कर रहा है तो पाँच यूनिट काम करा। और अब देखा जाए कि अगला तीन दिन क्या बोल रहा है कि जिसके दौरान चंद्र काम जारी रखता है, कार्य पूरा होने तक यह काम जारी रहता है, माना ऐसे ही काम चलते रहता है, यानी अल्टरनेट वर्क, ठीक है। कार्य पूरा करने में कुल कितने दिन समय लगेगा, तीन दिन किया पाँच दिन छुट्टी लिया, तीन दिन किया पाँच दिन छुट्टी लिया, ऐसे ही, ठीक है। तो जब ऐसे करेगा तो पाँच दिन में पाँच यूनिट काम कर दिया, तो फिर इंद्र आएगा तो तीन दिन करेगा फिर भाग जाएगा, तो तीन दिन में कितना काम कर देगा, तीन दिन में चार के एफिशिएंसी से कर रहा है तो बारह काम कर देगा, तो बारह यूनिट काम कर देगा। तो टोटल अगर आठ दिन का अगर काम देखा जाए, यानी आठ दिन का लेखा जोखा देखा जाए तो सत्रह यूनिट काम फिनिश हो रहा है, ठीक है। जबकि जाना है हमें अड़सठ पर, तो चार से मल्टीप्लाई कर दिए तो हो गया अड़सठ यूनिट काम फिनिश। तो डे कितना लगा, चार आठ चौके बत्तीस दिन। तो आप कहोगे कि सर बत्तीस दिन तो ऑप्शन में है नहीं, ठीक है, तो बत्तीस दिन आंसर नहीं होगा मेरे दोस्त, क्योंकि इंद्र पहले तो तीन दिन काम किया था ना, तब ना वो रेस्ट लिया, तो बत्तीस दिन कितना हो जाएगा, बत्तीस प्लस तीन यानी कि पैंतीस दिन आपका आंसर हो गया। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको आप लोग थोड़ा सा बैक करके देख लीजिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर कितना है, तेईस। बोला है कि एक नदी के किनारे सड़क थी, दो मित्र घूमने निकले तथा स्थान ए से बी पर स्थित मंदिर तक जाकर ए पर लौट आए। देखो ए से बी पर गए और बी से ए पर वापस लौट आए। अब बोला है कि 12 किलोमीटर की चाल से साइकिल पर जाता है, एक बंदा जो है साइकिल पर जाता है, मान लो कि इसके बीच का डिफरेंस डी है, तो साइकिल से गया तो कितना टाइम लगा, साइकिल वाले के लिए डी बटे में 12 घंटा आपको समय लगा।
ठीक है, गया तब देखो क्या बोल रहा है कि एक नदी के किनारे सड़क थी, दो मित्र घूमने निकले तथा स्थान ए से चलकर बी पर स्थित मंदिर तक जाकर वापस ए पर लौटे, तो एक 12 किलोमीटर पर आवर की चाल से साइकिल से पर जाता है तथा दूसरा इतना किलोमीटर की चाल से नाव से जाता है, और यदि नाव का बहाव 4 किलोमीटर पर आवर है तो दोनों मित्र में से कौन पहले ए पर लौटेगा। देखो बी पर गया फिर लौट रहा है, तो जाने में आपको इतना घंटा लगा और आने में भी इतना घंटा लगेगा साइकिलिया वाला को, तो डी बट्टे में बारह तो कितना हो जाएगा टू डी बट्टे में बारह, तो इसके लिए इतना समय लगा। लेकिन नैया वाले के साथ एक धोखा है, वो धोखा क्या है, डिस्टेंस डी है, और मान लीजिए कि जिस समय जा रहा है वो बी की तरफ, उस समय नदी उसके साथ साथ चल रही है, उधर ही बहाव उसका है, बी ए की तरफ है, तो चाल वहाँ पर जुट जाएगा, तो दस चार चौदह किलोमीटर हो जाएगा। तो इतना टाइम लगा जाने में। लेकिन जब नाव वाला लौटेगा ना तो नदी तो उधर ही बह रही है और उसके अपोजिट आना पड़ेगा उसको, तो अपोजिट आना पड़ेगा तो चाल घट जाता है। तो बंदा का चाल है दस किलोमीटर पर आवर और चार किलोमीटर पर आवर इस नदी का चाल है, तो हो जाएगा छः किलोमीटर पर आवर। ये चाल धारा में आप लोग पढ़े होइएगा, नदी नाव धारा ये सब क्वेश्चन आपसे बनता होगा। तो ये कितना हो जाएगा, हल कर लीजिए, हल कर लीजिए, हल कर लीजिए। यार कुछ कांस्टेंट यहाँ पर रखना पड़ेगा, कांस्टेंट तो यहाँ पर डी है और डी का वैल्यू दिया नहीं है, डी अपने से मान लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें तो पूछ रहा है कि कौन सबसे पहले लौटेगा, तो पता चल जाएगा हमको। यहाँ पर डी हम कितना रख सकते हैं, छः रख लें, मान लीजिए छः रख देते हैं। अगर छः पुट कर दिए तो छः दूना के बारह बटे में बारह, यानी कि एक घंटा साइकिल वाला को लगा। अगर यहाँ पर छः पुट कर देते हैं तो छः छः कैंसिल हो जाएगा एक, और छः बटे में चौदह यानी तीन बटे में सात प्लस एक यानी दस बटे में सात, एक, इसको तो ज़्यादा घंटा लग गया यार। तो आपका आंसर हो जाएगा कि साइकिल से जाने वाला बंदा जो है ए पर सबसे पहले लौटेगा। ये देखिए लॉजिकल क्वेश्चन है। आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर बोला है कि राम, सुधीर, नरेंद्र, महेंद्र एक साझेदारी में प्रवेश करते हैं। राम दस हज़ार आठ महीने के लिए और सुधीर जो है बारह हज़ार इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार बारह हज़ार दस महीने के लिए, नरेंद्र पचहत्तर सौ आठ महीने के लिए, महेंद्र पंद्रह हज़ार चार महीने के लगाते हैं। तो चौदह हज़ार के लाभ में नरेंद्र का हिस्सा। तो लाभ का हिस्सा कैसे मिलेगा? लाभ बराबर होता है जितना पूंजी इन्वेस्ट किया उसके अकॉर्डिंग मिलेगा और जितना समय तक रहा, लाभ बराबर पूंजी मल्टीप्लाई बाई समय। तो यहाँ पर दिया है राम, सुधीर, नरेंद्र, महेंद्र। राम कितना लगा रहा है? दस हजार, दो तीन चार, कितना महीना के लिए? आठ महीना के लिए। सुधीर लगा रहा है बारह हजार, तो बारह एक दो तीन, कितना महीना के लिए? दस महीना के लिए, यानी पूंजी गुणे समय, इसी की रेशियो में आपको लाभ मिलेगा। और नरेंद्र लगा रहा है पचहत्तर सौ, कितना महीना के लिए? आठ महीना। और महेंद्र लगा रहा है पंद्रह हजार, चार महीना के लिए, ठीक है। तो आप थोड़ा सा इसको कम कटा करके छोटा कर लीजिए, तो दो शून्य दो शून्य दो शून्य और दो शून्य। अब कटाओ, चार से चार कैंसिल, चार दूना के आठ, चार तिहाई बारह यानी तीस हो गया, चार दूनी के आठ कट गया, ठीक है। अब किससे कटेगा, पाँच से, पाँच से बीस बार में, पाँच दूना के दस, पाँच से पंद्रह और पाँच से तीस। और कुछ कटेगा क्या यार, दो से लग रहा है कटेगा, दो कैंसिल, दो कैंसिल, दो कैंसिल, दो से पंद्रह। अब रेशियो कितना आ गया, बीस तीस पंद्रह पंद्रह, बीस तीन पंद्रह पंद्रह, अभी भी कट रहा है, पाँच चौके बीस, पाँच छः के तीस, पाँच तिहाई पंद्रह, पाँच तिहाई पंद्रह, चार छः तीन तीन। तो अब बोल रहा है कि चौदह हज़ार का लाभ हुआ, तो लाभ कितना यूनिट हुआ, तो छः चार दस तीन तेरह तीन सोलह यूनिट, और सोलह यूनिट का वैल्यू दिया है चौदह हज़ार, ठीक है। तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, चौदह हज़ार बट्टे में सोलह। तो किसका हिस्सा पूछ रहा है, नरेंद्र का हिस्सा, तो नरेंद्र का हिस्सा कितना है, तीन यूनिट, तो तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, चौदह तिया बयालीस हज़ार बट्टे में सोलह। अरे मेरे दोस्त बयालीस हज़ार बट्टे में सोलह आप कर लीजिए, ये तो चार से जाइए रहा है, चार चौके सोलह, चार दहा में चालीस, चार पाँच बीस, जीरो जीरो, तो कितना आ जाएगा, चार दूना के आठ दो, चार छः के चौबीस एक, चार दूना के आठ दो, चार पाँच बीस, छब्बीस पच्चीस। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छब्बीस पच्चीस, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन होता है पार्टनरशिप का, बस थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन होता है, उसमें जीरो जीरो बहुत दिया रहता है यार, दस हज़ार बीस हज़ार पचास हज़ार डेढ़ लाख ऐसे कुछ करके दिया रहता है। आइए आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बोला है कि इसमें कुछ क्वेश्चन कस गया है, संधो संशोधित गैर निष्पादित संपत्ति एनपीए के बारे में जानकारी दे रहा है पाई चार्ट। तो बोल रहा है कि एनपीए में 300 लाख करोड़ है यानी टोटल, तो 2017 में डी के अंतर्गत एनपीए कितना करोड़ होगा। डी में देखो तो कितना परसेंट है, पाँच परसेंट, तो 300 लाख करोड़ का पाँच परसेंट कितना हो जाएगा, यानी पाँच बाई सौ, पंद्रह लाख करोड़। ये तो बहुत सिंपल है, पंद्रह लाख करोड़, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करवाएंगे सेट नंबर 24 को, ठीक है। Thank you very much.